नहीं बात करने वाले हैं। बहुत यह ब accepts करेंगे, जिसका size 30 x 30 में, pretty by 30 में प्लान मैंने create करें। बहुत यह बहुत यह非-ござिकर हैं, फ्रेंट केली की बात करें तो आपको इस देखने को मिलता है और यह three side closed है। तो तो यह दोस्तों आप देख पा रहे होंगे और सुर्फ फ्रेंट से ही मैंने ओपन किया है, सामने सापका रूड निकला हुआ है, और इसके बाद यह पूरा मॉडल मैंने डिजाइन किया है, इसका फ्रेंट इलवेशन की बात करें, तो वेल डेकॉरेटेड मैंने आपको हाई सिंपल ही प्लान, बस थोड़ा सा जो मेन मैने फ्रेंट आइलवेशन किया है, इस में थोड़ा सा आपको पैसा लगाना पड़ेगा, नहीं तो, ये पूरा सिंपल प्लान ही है, अब ही आपको मैं जब समझाओंगा ताब आपको समझ में आ Gाज़ेगा, कि लो विल आइकन जुरु दबाने जिस से आने वाले सभी वीडियो आप लागतार देख सकें। दोस्तों इस मालहस प्लान पर आपको लगातर अपडेटेड नेने डिजायन नेने मॉडल से मिलते रहते हैं। जो मैं आपको आज डिसकस करूँगा वो प्लान 30 वाई 30 का है। तो सबसे पहले इस प्लान को मैं 30 प्रिटिस का विडित चोड़ाई है। और 30 ही इसकी लेन थे लंबाई है। तो अगर हम बात करें इसके फ्रेंट टेलबेशन की तो यह देखिए मैं जूम करको आप दिखाता हूँ। इसका पूरा डिजाइन कैसा आपको देखने को मिलने वाल है। तो सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो यह इसका ग्राउंड फ्लोर है। यह जूम करके दिखाता हूँ, इसका आपको रियालिस्टी भी देखने को मिल जाए। यह विंडो का डॉर है, चारो तरफ फ्रेम मैंने क्रीट किया है और यह विंडो है क्योंकि फ्रंट में दो बैड्रूम है, इसलिए मैंने विंडो फ्रंट में दिया है। और यह आपका प्लर है जो आप देख पार है नॉर्मल सा प्लर उसमें टाइल्स को इस्तमाल किया है इधर भी किया है और यह आपका फ्रेंट का डिजाइन है यह फ्रेंट से रोड है इस्टेर्स के माद़र हम सब ओपर चाड़ेंगे आपको पहले एक पोर्च टैप का मिलता है दोनों तरफ मैंने देखी प्लांटेशन किया है जो की डेकरेशन का पार्ट है आप इस्टेर्स के माद़र हम सूपर जाएंगे तो आपको यह एक बड़ा सा एक बालकनी टैप का मिलता है फ्रेंट में बारंदर टैप का मिलता है अगर दोस्तों आपको इसका फ्रेंट अच्छा लगा तो वीडियो का भी लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यह दिखिए इसका में डूर है में डूर यह है लेकिन जैसे आप इस पोर्च में आते हैं तो दोनों तरफ जो लेट और राइट साइड कॉरनर पर आपके वेड़ूम है उसको जाने के दिखाऊं को तो आप उसको समझ में आ जाएगा यह विंडो कैसे क्रेट किया है यह विंडो है उसके चारो तरफ फ्रेम बना हुआ उपर भी एक फ्रेम टाइप का बना दिया है तो यह तो दोनों बेड़ूम की बात हो गई फ्रेंड की इसके बाद आप जैसे इंट्री कर करें इधर से स्टेर्स मैंने दी है और यह आपका किचिन के एरिया है काफी बड़ा सा किचिन मैंने क्रेट किया है और यह आपका एक लॉन डैप का निकलाता है डानिंग एरिया डाप का निकलाता है जो मैंने क्रेट किया है इस बेड्रूम के बात करें तो तीन बेड्रू बात करें अंदर तीन बैड डूम आपको समझे आ गया हो फ्रेंट की बात करें तो ऐसे जूम करके दिखाऊंगा आपको जिससे आपको इसका रियलिस्टिव की देखने को मिल जाए यह जो आपको फ्रेंट डिजाइन है तो यह विंडू की डिजाइन है ओवराल पूरी यह पूरा यह मैंने आप पर क्रेट किया है तो यह पूरा आपका 30 वाई 30 फिट बें ग्राउंड फ्रॉर्ड बन जाता है अगर हम बात करें इसके फ़च फ्लूर की तुझे इसका फ़च फ्लूर है फ़च फ्लूर पर चारो तर मैंने साड़े 30 फिट का बॉर्डी और यह वोक्स बना दी है इस ओजानिंग के परपस से आपका विनडो अबेर में पूरा बील जो है एक नॉर्मल फंट में थोड़ा सा विल्डक्रीट कर दिया है जो है पूरा थario जो model बनकर ready हुआ कैसा लगा हमें जरूर बताएं और सबस्ते वीडियो को लाइक से जरूर करें और मैं बता दूँ मैंने दुस्तों paid service से इस्तमाल चालू की है अगर आपसे इस्तमाल करना चाहते हैं तो आप में whatsapp पर contact कर सकते हैं हमारा number whatsapp का description में दिया हुआ है लेकिन वहाँ बर paid user ही contact करें जो paid service के इस्तमाल करना चाहते हैं वही contact करें तो पूरा model कैसा लगा जरूर पता हैं सबस्ते वीडियो के लाइस से जरूर करें कोई भी doubt रह जाता तो comment करके पूछ सकते हैं मौडल किसी भी डाइप का बनवाना चाहते हैं तो भी comment करके बता सकते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दें और इस महलावस प्लान चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लें जिससे updated वीडियो नहने मौडल साब को लगातार मिलते रहें Thanks watching